उत्राखंड उधम सिंग नगर में इस्थित मनोज सरकार स्पोर्ट्स स्टेडियम में राचिस्टरी खेल महाकुम्ब 2023 में प्रतिभाग किया जहां कारिक्रम स्कूली छात्राओं ने देव भूमी की संस्कृती का परिचे देते हुए शांदार संस्कृतिक प्रस्तुतियां प्रस्तुत की इस दौरान खेल मंत्री ने 13 जनपदों से आए हुए खिलाडियों को उनकी प्रतियों के ताओं के लिए शुब कामनाई दी साथी साथ समवाध किया उन्होंने सरकार की तरफ से चलाई जा रही खेल योजनाओं की सभी खिलाडियों से जानकारी ली जिस पर समस्त खिलाडियों ने खेल विभाग द्वारा संचालित योजनाओं पर खुशी वियक्त की खेल मंत्री ने सभी खिलाडियों से कहा कि आज खेल एक ऐसा माध्यम है जिसके जरी हम सभी स्वस्थ मन के साथ ही स्वस्थ तन को प्राप्त कर सकते हैं हमें खेल यहां जीवन मे अनुशासन सिखा था हैं वहीं खेल से टीम भावना और टीम का नेत्रत्व करना भी सीखते हैं कहा कि आज राज्य सरकार ने खेल और खेलाडियों को प्रोच्छाहित करने के लिए कई योजनाएं चला रखी हैं है उब सुक्त कर में भी प्रदेश में खेल के वातरवन को डैबलब करने के लिए लगता करकार ने ले रहे हैं जिसमें एक दूसरा उसमें खेल प्रोसान है जिसमें आठ से चौदा चौदा से तेइस वर्स तक के बच्चे उसमें कवर होते हैं लगवार आठ तर बच्चे से लावगा ले रहे हैं इसके अतरिक जो उनकी प्रसिक्षक है यानि की कोचों से हैं उनका मांदेवी सरकार ने एक संबान ज सब्सक्राइब करके दिया है तो हमारे बच्चे जो मेडल लाए हैं 2014 से अभी तक में वे सारे बच्चे अपलाई कर सकते हैं और उस अपलाई के मादम से निश्यत रूप से वो सरकारी जौब जो सम्मान वो चाहते हैं अपने जीवन का वो उनको वहां पर देने का काम जो ह प्रतिशत में संपूर्ण नियाएं कर पाई वह है बच्चों को चार प्रतिशत का आरक्षन देना यानि कि स्पोर्ट स्कोर्टा जो है वह चार प्रतिशत रखना या उसका किया जाना नितान तावशक है और राष्टी खेलों से पहले-पहले इसका होना बहुत आवशक है क्योंकि यह दोनों ही चीज़े ऐसी हैं जो कि खेल के वातरण को बैतरिंग करने में खेल करांती आउट आउट टर्न से आई है और खेल यूट के शुरुआ जो है वह चार प्रतिशत के आरक्षन के लागो हो जाने के बाद से मुझे लगता है वह संभा हो जाएगा तो मेर अब यह परीचे कि देव भूमी में सेनी भूमी हिमाले की भूमी अन्य अन्य प्रकार से देवियों की भूमी इस तरह से आता है और मुझे लगता है यह वह समय दून नहीं जो हम चार प्रतिशत का जब आरक्षन लागो कर देंगे तो निश्य तरु से हमारे उत्तरा में जो है देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर